मॉर्निंग फ्रेंड, आज है 25 september, तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. जी हाँ, यूपीएससी 2020 का फाइनल रिजल्ट आ गया है और शुभम सिंह बिहार से हासिल करते हैं फर्स्ट रैंक। 9th rank हासिल की है अपाला मिश्रा, जो कि गाजियाबाद यूपी की हैं और इन्होंने दिल्ली एनसीआर में पढ़ाई करके ये रैंक हासिल की है। Congrats to both. और जिनका नहीं हुआ है उनको यही कहूँगी, रास्ते बदलो मत, रास्ते बनाओ। जी हाँ, कोशिश करते रहें। 2021 का एग्ज़ाम आ रहा है, उस पर ध्यान दें। State, national and international news के साथ मैं हाजिर हूँ Rashmi सिन्हा। तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. सबसे पहले आज है वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे। जी हाँ, क्योंकि जिस तरह का सिचुएशन है, हेल्थ केयर सेक्टर से क्वेश्चन आने की संभावना है तो आ सकता है। तो 25 september को मनाया जाता है वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन ऑफ the day देखते हैं, जो कि कल मैंने पूछा था। In India how many Indian beaches get blue flag certification? तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिलता है 10 बीचेस को। देखिए, ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कि 2 बीचेस अभी हाल में इंक्लूड कर दिए गए हैं, ठीक है, जिसमें केरला के कावालम और पौंडीचेरी के ईडन बीच हैं। ऑलरेडी 8 बीचेस थे तो 2 ऐड हो गए हैं, तो टोटल हो गए हैं 10 बीचेस। तो 10 बीचेस जो है इंडिया के हैं, उनको मिल गया है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। ये दिया जाता है UNEP, IUCN and UNWTO के द्वारा। Who will launch the Prime Minister Digital Health Mission on 27 September 2021? देखिए, Prime Minister Digital Health Mission launch होने वाला है 27 september 2021 में। ये लॉन्च हो रहा है यूटी यानी यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया में, और इसे लॉन्च कर रहे हैं जी हाँ हमारे prime minister Narendra Modi ji. National digital mission का ही नाम prime minister digital health mission रख दिया गया है। नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के अंतर्गत हेल्थ आईडी कार्ड दिए जाएंगे ताकि लोगों को प्रॉपर हेल्थ सर्विस मिल पाए, और जो हमारा प्रोग्राम है जन आरोग्य मिशन, उसके अंतर्गत इसे इन्वॉल्व किया जा रहा है। तो याद रखें, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के अंतर्गत एक बहुत ही बड़ा सा डेटाबेस होगा और एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया जाएगा ताकि आपको हेल्थ सर्विस आसानी से मिल जाए। सबसे इम्पोर्टेंट बात, इसमें हेल्थ आईडी कार्ड भी दिया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ मूव करते हैं। Blue Planet award has given to which hydro power station? तो Blue Planet अवार्ड दिया गया है तीस्ता हाइड्रो पावर स्टेशन को। तीस्ता हाइड्रो पावर स्टेशन को मिल रहा है Blue Planet अवार्ड। ये अवार्ड दिया जाता है इंटरनेशनल हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन के द्वारा, इसलिए ये अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीस्ता पावर प्लांट को ये अवार्ड दिया गया है उसके सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्क के लिए। तीस्ता पावर स्टेशन ने रिन्यूएबल एनर्जी पे बहुत ही अच्छा वर्क किया है, फ्रेश वाटर मैनेजमेंट वहाँ होता है और क्लाइमेट चेंज एक्शन पे भी प्रॉपर केयर किया गया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है Blue Planet अवार्ड, जो कि इंटरनेशनल हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन द्वारा दिया जाता है। तीस्ता पावर प्लांट की बात की जाए तो ये कहाँ पे है? जी हाँ, ये सिक्किम में है, सिक्किम से निकलती है और ये बांग्लादेश तक जाती है। अभी हाल में इंडिया और बांग्लादेश का इससे रिलेटेड डील भी साइन हुआ है और 2017 में यूपीएससी में इससे क्वेश्चन भी आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। पंकज आडवाणी ने जीता है 2021 का रेड स्नूकर अवार्ड, किसको हराकर? तो जी हाँ, ये अवार्ड जीता गया है बाबर मासी को हराकर। बाबर मासी पाकिस्तान के हैं और उनको हराकर पंकज आडवाणी ने जीता है ये प्राइज़, और ये प्राइज़ जीता गया है स्नूकर गेम के लिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। National pension Diwas will be celebrating on. National pension Diwas कब मनाया जाएगा? जल्दी से बताएं इसका आंसर। जी हाँ, ये मनाया जाएगा 1 अक्टूबर को। ये डे बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल पेंशन दिवस मनाया जा रहा है और ये मनाया जा रहा है PFRDA के द्वारा, यानी pension fund regulatory and development authority of India के द्वारा। ये एक ऐसी अथॉरिटी है जो कि सारे पेंशन, जो भी पेंशन कंपनीज है जैसे LIC वगैरह, उन सबको कंट्रोल करती है। ये एक्चुअली में एक एपेक्स बॉडी है जो कि सारे बॉडी को कंट्रोल करती है, PFRDA। और PFRDA ने ये निश्चित किया है कि 1 अक्टूबर को मनाया जाएगा नेशनल पेंशन दिवस, नेशनल पेंशन डे। और पेंशन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बूढ़ों लोगों की ये संपत्ति ही है, पेंशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी के भी जीवन के लिए। क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं। Who won goal keeper award 2021? Goal keeper award किसको दिया गया है 2021 का? ये अवार्ड दिया गया है फुमजिले मैबो निकोको का। ये साउथ अफ्रीका की हैं, UN में है, अभी करंटली वहाँ की CEO है और UN women जो एक एजेंसी है उनको ये हैंडल करती हैं और इन्होंने जेंडर डिस्पैरिटी को कम करने के लिए बहुत सारे एफर्ट लिए हैं। आप मुझे बताएं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत जेंडर डिस्पैरिटी को कम करने के लिए कौन सा नंबर ऑफ गोल इंक्लूड किया गया है? जैसे गोल नंबर 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, 5 होता है, कौन सा गोल है जेंडर डिस्पैरिटी को कम करने के लिए? देखिए, फुजमिले मैबो निकोबा जो है वो साउथ अफ्रीकन पॉलिटिशियन है और यूनाइटेड नेशन ऑफिशियल भी हैं। वो अभी फ़िलहाल वहाँ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है यूएन वीमेन ग्रुप की। ये जो गोल कीपर अवार्ड है ये दिया गया है बिल गेट्स फाउंडेशन के द्वारा, ये इम्पोर्टेंट है।
क्वेश्चन नंबर 6 पे आएंगे। Transforming food system for rural prosperity report has released by. अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आया है जिसका नाम है transforming food system for rural prosperity. तो बिल्कुल पूरे फूड सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करने की बात की जा रही है ताकि गांव की इकॉनमी डेवलप करे। ऐसा क्यों किया जा रहा है उस पर भी आएंगे। पहले देखते हैं ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ की। तो ये रिपोर्ट रिलीज़ की जा रही है IFAD के द्वारा। देखिए, international fund for agriculture development जो कि UN की एक एजेंसी है, उसने लाया है ये रिपोर्ट जिसका नाम है transforming food system for rural prosperity. ये क्या है? रूरल प्रोस्पेरिटी यानी कि अब हम लोगों को अपने हेल्थ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। Because of busy life हम लोग फास्ट फूड और क्विक फूड पे चले गए थे, लेकिन because of Covid situation हमने ये रियलाइज़ कर लिया है कि we should need to move toward a good food, और वो रूरल प्रोस्पेरिटी से ही संभव है क्योंकि उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा फूड ग्रेन का, न्यूट्रिशियस फूड को खाना ही होगा किसी भी हाल में। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट माना जा रहा है जिसका नाम है transforming food system for rural prosperity report. Question number 7 पे आएंगे। Ministry of commerce has celebrated 20 to 26 September 2021 as. अभी हाल में ministry of commerce of India ने 20 से लेकर 26 सितंबर यानी पूरे वीक को कौन सा वीक सेलिब्रेट किया है? तो ये पूरा वीक बनाया गया है वाणिज्य सप्ताह यानी commerce, trade and commerce week. Government of India ने इकोनॉमिकल ग्रोथ पे फोकस करने के लिए ये दिन बनाया है, पूरा वीक सेलिब्रेट किया जा रहा है जिसका नाम है वाणिज्य सप्ताह। इसमें क्या होगा, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो प्रोडक्शन होता है फार्म टू फॉर्क का तो नाम आपने सुना ही होगा कि फार्म से लेके हमें मार्केट तक पहुंचाना है। अब ये बात चल रही है कि मार्केट तक नहीं, हमें फॉरेन तक पहुंचाना है, फार्म टू फॉरेन की बात चल रही है। तो ध्यान रखें, एक्सपोर्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस करने के लिए ये सप्ताह बनाया जा रहा है जिसका नाम है वाणिज्य सप्ताह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। 400 days book has recently release by. 400 days book release हो गया है, किसके द्वारा ये बुक लिखी गई है? तो ये बुक लिखी गई है चेतन भगत के द्वारा। चेतन भगत की कुछ important book mistake of my life, 5 point to someone, revolution 20 and 400 days. 400 days जो बुक है वो चेतन भगत बताते हैं कि ये बुक एक गर्ल पे है जो कि मिसिंग गर्ल है। Because of Covid situation किसी कारण से ये लड़की मिस हो गई है, किडनैप हो गई है और ऐसे में पूरा सिचुएशन बहुत ख़राब हो गया है, उस पर ये बुक है। तो ध्यान रखें, 400 days is based on a missing girl Siya. Question of the day देखते हैं आज का। Which of the following leader Included in Times top 100 most influential person. इनमें से किस लीडर का नाम 100 most influential person Times magazine द्वारा दिया गया है? उनका नाम बताएं। और Video अच्छा लगे तो please like कर दे, share कर दे और चैनल को भी Subscribe कर ले ताकि आप डेली अपडेट हो सके। Thank you.